मैं जनाब इस मूव का बहुत वेलकम करता हूँ, खुश आमदीद करता हूँ और काफ़ी वक्त से यहाँ की जो हालात है, जो सिचुएशन है, वो अब इस चीज़ की इंडिकेशन देती थी कि अब वक्त आ चुका है कि जो एक्सेस फोर्सेस जो यहाँ पर श्रीनगर में है या कहीं और टाउन्स डिस्ट्रिक्ट्स में है, अब उनको कहीं ना कहीं मुझे लगता है यहाँ से मूव करने की ज़रूरत है। अब उनकी बहुत कम ज़रूरत है। ये उन लोगों के लिए भी तमाचा है जिन्होंने यहाँ पर रैली करके बजाय कि वो प्रेजेंट गवर्नमेंट नरेंद्र मोदी साहब का धन्यवाद करे, बल्कि उसको अपोजिट किया कि हालात ख़राब है। लेकिन इससे कहीं ना कहीं इंडिकेशन पूरी साफ़ होती है कि अब जम्मू कश्मीर के हालात बहुत सुधर चुके हैं। अब यहाँ आर्मी की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ ठीक है, इंडियन आर्मी ने बहुत काम किया इन सत्तर सालों में जो यहाँ पर मिलिटेंसी जम्मू कश्मीर में रही, ठीक है, काउंटर उन्होंने हर एक पैरामिलिट्री फोर्सेस ने किया, चाहे सी आर पी है, जे के पुलिस है। लेकिन अब हालात जो इन तीन सालों में बदल गए, कहीं अब स्टोन पेल्टिंग नहीं होती है, कहीं पर हड़ताल की कॉल्स नहीं, अब स्ट्राइक्स नहीं है, हुर्रियत नहीं है, तो ये कहीं ना कहीं साफ़ इंडिकेशन है अब कश्मीर में हालात ठीक हुए हैं। और बीजेपी पहले से ही वादाबंद है, हमारे वज़ीर आज़म मुल्क के नरेंद्र मोदी साहब, उन्होंने कहा है कि जो एक नए कश्मीर का ख्वाब है उसको तामीर अब करना है और उसको ज़मीनी जो ग्रास रूट लेवल पे उसको इम्प्लीमेंट करना है। और मुझे लगता है उसकी कोशिश हो रही है और एक अच्छा वेलकम स्टेप है, सारे लोग खुश है इसमें। और मुझे लगता है अब जैसे आपको पता है कि ऐसे कानून भी यहाँ पर काफ़ी वक्त से जिनको जिनकी अब यहाँ पर मुझे नहीं ज़रूरत लगती है। अगर मैं इंडिकेशन दूँ, अब सपा जैसे कानून यहाँ पर है, अब किस जिस तरीके से हमारी बीजेपी गवर्नमेंट जो centre led by hand prime minister Narendra Modi साहब ने, वो वाकई में आज जो हालात है जम्मू कश्मीर के बदल दिए। तो आपकी बात बिल्कुल सही है, मैं यहाँ मेंशन करना भूल गया कि मैंने आपको पहले ही कहा कि कुछ हमारी जो पैरामिलिट्री फोर्सेस है जिन्होंने यहाँ टेररिज्म का पिछले काफ़ी वक्त से मुकाबला किया है, तो सीआरपी भी मुझे लगता है कहीं ना कहीं एक्सेस है। और अगर लगता है सिक्योरिटी एजेंसीज़ को कि अब उनकी भी आ, कमी कम कमी होनी चाहिए, मुझे लगता है उसको भी कहीं ना कहीं गौर खोस लाना चाहिए, उस पर भी सोचना चाहिए, सोच विचार करना चाहिए। मैं समझता हूँ कि जब तक यहाँ की अपोजिशन, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस पीडीपी, अपने फेस से एक वो जो काला चश्मा उसको उतारेगी नहीं और साफ़ लफ्ज़ों में देखेगी अब कश्मीर के हालात बदल चुके हैं, अब यहाँ की सियासत भी बदल चुकी है, तो वो एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। जबकि जो ज़मीनी हकाइक है, आप खुद एज जर्नलिस्ट मुझसे बेहतर जानते हैं कि इन कश्मीर में इन तीन सालों में कितने हालात बदले। आपको सबसे बड़ी मिसाल यहाँ की राहुल गांधी, जो उन्होंने जो यात्रा निकाली थी, आपको पता है कि क्या वो आज से तीन साल पहले अनंतनाग या आठ साल पहले अनंतनाग से रैली निकालते क्या? आपको लगता है कि देश के इतने बड़े अपोजिशन लीडर वहाँ से वॉक करके एक रैली को संबोधित करते हैं? इम्पॉसिबल चीज़ थी। लेकिन आज अगर राहुल गांधी या कोई और भी यहाँ यात्रा के लिए आया है, मुझे लगता है उनको श्रेय जाना चाहिए हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब को, जिन्होंने जो यहाँ के हालात है बिल्कुल बदल दिए। आज कांग्रेस वाला जम्मू कश्मीर नहीं है, आज भाजपा वाला जम्मू कश्मीर में है और गुड गवर्नेंस है। आप देखिए कितनी ट्रांसपेरेंसी गवर्नमेंट में आई है, ये सबके सामने है। मुझे लगता है आने वाले वक्त में इम्तियाज़ साहब आप और भी चीज़ें देखेंगे, जैसे मैंने आपको कहा कि कुछ ऐसे कानून हैं यहाँ पर जिनको अब यहाँ की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है, उनको भी कहीं ना कहीं सेंटर सोच विचार करके अब मुझे लगता है उन पर भी उसको भी हटाएगी यहाँ से।